Hello class three आज हम न्यू टॉपिक करेंगे roman numerals. आपने बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखी होंगी वॉल क्लॉक रिस्ट वॉचेस जिसमें ये आपने देखा होगा कि जो वन टू थ्री है वो इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स में लिखे हैं। तो इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स में जो डिजिट लिखे होते हैं वो roman numerals होते हैं। जो रोमन्स में लोग रहते हैं वो मैथ्स में वन टू थ्री हमारी तरह नहीं लिखते हैं, वो इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स यूज़ करते हैं। जैसे आप पेज नंबर थर्टी टू है, ये आप देख रहे होंगे, वन के लिए वो आई यूज़ करते हैं, फाइव के लिए वी, टेन के लिए एक्स, फिफ्टी के लिए एल, हंड्रेड के लिए सी, फाइव हंड्रेड के लिए डी एंड थाउजेंड के लिए एम। अगर उनको टेन लिखना है तो वो वन ज़ीरो टेन नहीं लिखते हैं, वो एक्स लिखते हैं। आपने देखो, the Romans use seven letters of the English alphabet to represent numbers. तो वो इन्हीं इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स को यूज़ करके वो अपना मैथ्स में वन टू थ्री लिखते हैं। अब जो वन टू थ्री हम लिखते हैं उनको क्या बोलते हैं? हिंदू अरेबिक न्यूमेरल्स। हमारा मैथ्स डिपेंड करता है टेन डिजिट्स पे, ज़ीरो टू नाइन, जिसको हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स बोलते हैं, राइट। अब ये जो ज़ीरो टू नाइन है, इनके कॉम्बिनेशंस को मिला के हम बहुत सारे नंबर्स बनाते हैं, three digit, four digit, five digit number. ऐसे ही roman numerals भी क्या करते हैं, इन सेवन लेटर्स को कंबाइन करके I V X L C D M इनको कंबाइन करके ये खुद नंबर बनाते हैं। Let's see, but हर चीज़ के रूल्स होते हैं। जैसे इसका रूल है, first rule, there is no concept of place value system. जैसे हमारे में वंस, टेंस, हंड्रेड्स होता है, यहाँ पे कोई भी वंस, टेंस, हंड्रेड ऐसे प्लेस वैल्यू सिस्टम नहीं होता है। Second rule, there is no symbol for zero in this system. Roman numerals में कोई भी ज़ीरो कंसेप्ट नहीं होता है। जैसे टेन लिखना है तो वो एक्स यूज़ करते हैं, फिफ्टी लिखना है तो वो एल यूज़ करेंगे, उनमें ज़ीरो नहीं होता है। Third rule, symbol I and X can be repeated maximum three times. जैसे वन है उसको आई लिखेंगे, two one plus one means I I, three one plus one plus one I I I. Three को हम कैसे लिखेंगे? थ्री टाइम्स I, लेकिन फोर ऐसे नहीं लिखेंगे, उसके लिए अलग रूल होता है। जैसे टेन के लिए एक्स है, ट्वेंटी के लिए ten plus ten means double X, thirty ten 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 means X X X.
Comes to the next rule, symbol V L D can't be repeated more than once. जैसे आई और एक्स को तो हम थ्री टाइम्स लिख सकते हैं, बट वी एल डी को हम टू टाइम्स भी नहीं लिख सकते, उसको सिर्फ एक ही बार लिख सकते हैं। जैसे अगर आप कहोगे कि ten is equal to five plus five, वो तो ठीक है, वो हमारे मैथ्स के अकॉर्डिंग ठीक है, लेकिन फाइव को हम वी और फाइव को वी, डबल टाइम हम वी नहीं लिख सकते, इसलिए टेन का रोमन्स में क्या सिंबल दिया गया है, एक्स। नेक्स्ट रूल, अब यहाँ पे देखेंगे कि हम फोर नंबर कैसे बनाएंगे, सिक्स कैसे बनाएंगे। A symbol of smaller value before symbol of greater value means subtract smaller from greater. अगर, um, अगर ग्रेटर, ग्रेटर सिंबल से पहले स्मॉलर सिंबल आता है तो उसका मतलब होता है हमने ग्रेटर में से स्मॉलर डिजिट को माइनस करना है। जैसे फोर बनाना है, फोर क्या होता है, फाइव माइनस वन। हमारे पास फाइव का सिंबल भी है और वन का सिंबल भी है। सी फोर क्या होता है हमारा, फाइव माइनस वन, तो फाइव के लिए वी, वन के लिए आई। फोर कैसे लिखा जाता है रोमन्स में, आई वी, यानी कि फाइव में से वन माइनस। अगर नाइन लिखना है तो वो कैसे लिखा जाएगा, टेन माइनस वन। टेन के लिए एक्स है और उसमें से माइनस वन करना है, इसलिए आई को पहले लिख दिया है। Next rule, a symbol of smaller value after symbol of greater value means add smaller value to greater. जैसे इलेवन बनाना है, eleven means ten plus one, तो एक्स यानी कि टेन, और अगर एक्स से एक्स के बाद आई आ गया तो that means ten plus one eleven. Eleven को रोमन्स में कैसे लिखते हैं, एक्स आई। सिक्स को कैसे लिखेंगे, five plus one, five V one I, तो ये क्या हो गया, five plus one six. Seven लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे, वी आई आई। अब आपका पेज नंबर जो है रोमन्स न्यूमरल में, राइट, हम्म, ये आपका पेज नंबर थर्टी थ्री है, जो आपने खुद ट्राई करना है, खुद लिखना है। अब जैसे मैंने यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है फिफ्टीन, फिफ्टीन कैसे बनेगा, ten plus five, ten means X, five means V, तो ये क्या हो गया फिफ्टीन। जैसे ट्वेंटी फोर लिखना है, टेन टेन और आई वी का मतलब होता है फोर। थर्टी फाइव लिखना है तो क्या हो गया, thirty plus five, ten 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 five. तो ये आप अपने आप ये ट्राई करोगे, ठीक है। सेम ऐसे ही यही एक्टिविटी आप अपने नोटबुक पे भी करोगे। जहाँ पे नोटबुक पे आप कैसे करोगे, let's see.
ऐसे करोगे आप, ठीक है। वन टू थर्टी नाइन तक आपने काउंटिंग लिखनी है roman numerals. यहाँ पे क्या है, हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स, और यहाँ पे क्या है, roman numerals उसके, राइट। Thank you.